Hello everyone, this is Zahid Malik और आज हम करने जा रहे हैं question नंबर टू। स्टेटमेंट है बच्चों, show that the equation twelve x square minus ten x y plus two y square plus eleven x minus five y plus two equal to zero represents a pair of straight lines and find the angle between them. तो बच्चों हमने इस question में शो करना है कि जो हमें ये वाली गिवन सेकंड डिग्री इक्वेशन है ये PAIR OF STRAIGHT LINES को रिप्रेजेंट कर रही है और बच्चों उन दोनों लाइंस के बिटवीन जो एंगल होगा उसको भी हमने फाइंड करना है। जैसे कि बच्चों हमने पिछले question में किया था कि हमारे पास एक सेकंड डिग्री इक्वेशन थी और बच्चों हमने वही जो ओल्ड मेथड था हमारा कि सेकंड डिग्री इक्वेशन को हम किसी वन वेरिएबल वाले इक्वेशन में कन्वर्ट करते थे, उसको सॉल्व करते थे और बच्चों हमारे पास वहाँ पर दो इक्वेशंस आती थी और हम शो कर लेते थे कि वो PAIR OF STRAIGHT LINES को रिप्रेजेंट कर रही है। लेकिन बच्चों वहाँ पर एक और पॉइंट वहाँ पर मेंशन था कि हमने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शंस भी फाइंड करना था। लेकिन बच्चों यहाँ पर इस question में वो वाला जो पॉइंट है कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमने फाइंड करना है वो बच्चों नहीं दिया हुआ। तो बच्चों इस question को हम अनदर मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं। तो बच्चों हम करते हैं इसका सॉल्यूशन। देखें तो बच्चों सबसे पहले जो गिवन इक्वेशन है उसको हम यहाँ पर लिख लेंगे, गिवन इक्वेशन इज। तो बच्चों गिवन इक्वेशन हमारी है twelve x square minus ten x y plus two y square plus eleven x minus five y plus two equal to zero से इक्वेशन नंबर वन। अब बच्चों हमें पता है कि जैसे कि हमने पिछली theorem में पढ़ा था कि अगर हमारे पास कोई सेकंड डिग्री इक्वेशन है तो बच्चों हम डिटर्मिनेंट वाले फॉर्मूले से, थीटा वाले फॉर्मूले से हम ये रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि वो PAIR OF STRAIGHT LINES को रिप्रेजेंट कर रहा है या नहीं। अगर बच्चों हमारा थीटा इक्वल टू ज़ीरो आ जाए तो बच्चों हमारी ये equations pair of straight lines को रिप्रेजेंट कर देगी। तो बच्चों वही मेथड यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे। तो बच्चों उसके लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पर कोफिशिएंट पता होना चाहिए। तो बच्चों यहाँ पर मैं लिखूंगा कंपेयरिंग With general form of second degree equation जो होती है a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero. जब बच्चों मैं इक्वेशन नंबर वन को और इस जनरल इक्वेशन को कंपेयर करूं तो बच्चों हमारे पास ए की वैल्यू क्या आती है देखें ट्वेल्व। तो बच्चों एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होगा ए, और बच्चों एक्स वाई का कोफिशिएंट क्या होगा टू एच। और बच्चों यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जो टू एच हमारा है वो यहाँ पर माइनस टेन के इक्वल है। तो बच्चों इससे हमें ये चलता है पता कि जो हमारी एच की वैल्यू है वो माइनस फाइव है। अब बच्चों वैसे ही हम बी की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि प्लस टू है। उसके बाद बच्चों हम टू जी की वैल्यू एक्स का कोफिशिएंट उसको फाइंड कर सकते हैं और बच्चों यहाँ से हम जी की वैल्यू को भी फाइंड कर सकते हैं जो होगा इलेवन अपॉन टू। उसके बाद बच्चों हम टू एफ की वैल्यू को भी फाइंड कर सकते हैं जो होगा y का कोफिशिएंट और बच्चों वो है माइनस फाइव। और बच्चों अगर हम यहाँ से f की निकाल लें ओनली वैल्यू तो बच्चों ये होगा माइनस फाइव अपॉन टू। और बच्चों लास्ट में जो हमारा c कांस्टेंट है उसकी वैल्यू क्या होगी प्लस टू। अब बच्चों हमें पता है कि जो हमारा थीटा होता है बच्चों वो होता है डिटर्मिनेंट। तो बच्चों उसमें जो वैल्यूज होती है वो होती है A H G H B F G F C. तो अगर बच्चों मैं ये सारी वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट करूँ जिसमें है A B C H G F की वैल्यूज़ को अगर मैं यहाँ पर पुट करूँ और बच्चों अगर मैं इसको सॉल्व करके इस डिटर्मिनेंट को इक्वल टू ज़ीरो में अगर प्रूफ कर दूं तो बच्चों ये हमारा शो हो जाएगा कि ये जो सेकंड डिग्री इक्वेशन है ये PAIR OF STRAIGHT LINES को रिप्रेजेंट कर रही है, जैसे कि आपने theorem में पढ़ा था। तो बच्चों मैं वही करने जा रहा हूं। तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे देखें इक्वल टू ओके। अब बच्चों हमने क्या करना है कि जहां जहां पर A H G B F C की वैल्यूज है उसको हम यहाँ से पुट कर देंगे। तो बच्चों ए की वैल्यू है ट्वेल्व, तो बच्चों मैंने यहाँ पर ट्वेल्व पुट कर दी। उसके बाद बच्चों एच की वैल्यू है माइनस फाइव, तो बच्चों हमने यहाँ पर माइनस फाइव पुट कर दी। उसके बाद बच्चों जी की वैल्यू है इलेवन अपॉन टू, तो बच्चों यहाँ पर हमने इलेवन अपॉन टू पुट कर दिया।
उसके बाद बच्चों h की वैल्यू हमारे पास है माइनस फाइव, तो बच्चों हमने यहाँ पर माइनस फाइव पुट कर दिया। B की वैल्यू बच्चों हमारे पास है प्लस टू, तो बच्चों यहाँ पर हमने प्लस टू पुट कर दिया। उसके बाद बच्चों f की वैल्यू हमारे पास है माइनस फाइव अपॉन टू, तो बच्चों यहाँ पर हमने minus five upon two put कर दिया। उसके बाद बच्चों हमारे पास g की वैल्यू है इलेवन अपॉन टू, तो बच्चों यहाँ पर हमने इलेवन अपॉन टू पुट कर दिया। उसके बाद बच्चों f की वैल्यू हमारे पास है माइनस फाइव अपॉन टू, तो बच्चों हमने यहाँ पर minus five upon two put कर दिया। उसके बाद बच्चों हमारे पास लास्ट में c की वैल्यू है प्लस टू, तो बच्चों यहाँ पर हमने प्लस टू पुट कर दिया। अब बच्चों इस डिटरमिनेंट को मैं यहाँ पर सॉल्व करूंगा। सबसे पहले बच्चों हम क्या करते हैं कि इस फर्स्ट एलिमेंट ट्वेल्व को सिलेक्ट करते हैं। जब बच्चों हमने ट्वेल्व को सिलेक्ट किया तो बच्चों हम क्या करेंगे कि first row and first column को डिलीट कर देंगे और बच्चों जो रिमेनिंग हमारे पास एलिमेंट्स है इसका माइनर डिटरमिनेंट बनाएंगे। तो बच्चों हमारे पास क्या बना देखें, two minus five upon two and minus five upon two और यहाँ पर भी टू। उसके बाद बच्चों ये हमारा डिटरमिनेंट का रूल है कि जब हम एक एलिमेंट आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पर माइनस का जो साइन होता है वहाँ पर हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर जैसे माइनस फाइव है तो ये बन जाएगा प्लस फाइव, तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे प्लस फाइव। आपने पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में कि डिटरमिनेंट के रूल क्या होते हैं। तो, तो बच्चों हमने जब प्लस फाइव को सिलेक्ट किया तो बच्चों हम first row and second column को डिलीट कर देंगे और बच्चों जो बाकी के रिमेनिंग एलिमेंट्स हैं उनका हम एक माइनर डिटरमिनेंट बनाएंगे। तो बच्चों जब हम first row and second column को डिलीट करेंगे तो बच्चों हमारा माइनर डिटरमिनेंट क्या बनेगा, minus five minus five upon two eleven upon two two. तो बच्चों यहाँ पर हम लिखते हैं minus five minus five upon two eleven upon two and two. उसके बाद बच्चों हम नेक्स्ट एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं जो है इलेवन अपॉन टू। तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे plus eleven upon two. Okay, उसके बाद बच्चों जब हमने इलेवन अपॉन टू को सिलेक्ट किया तो बच्चों हम first row and third column को डिलीट कर देंगे और बच्चों रिमेनिंग एलिमेंट्स के हम बनाएंगे माइनर डिटर्मिनेंट। तो बच्चों हमारे पास जो डिटर्मिनेंट बनेगा उसमें एलिमेंट होंगे minus five two and eleven upon two minus five upon two. तो बच्चों आई होप कि आपको डिटर्मिनेंट निकालना आता होगा। अब बच्चों जो बाकी का पार्ट है वो हम यहाँ सॉल्व करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर मैंने इक्वल का साइन डाल लिया है। अब बच्चों इस डिटर्मिनेंट को मैं सॉल्व करूंगा तो बच्चों देखें ये ट्वेल्व हमारा एज इट इज़ रहेगा। जब बच्चों हम डिटर्मिनेंट में ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं तो बच्चों ये सिंपली मल्टीप्लाई होता है टू टू ज़ा फोर।
और बच्चों जब हम डिटरमिनेंट में ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं तो बच्चों हम माइनस का यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करते हैं, मतलब माइनस वन हम यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करते हैं जब हम इस डायरेक्शन में मल्टीप्लाई करते हैं। ओके, तो बच्चों minus five upon two minus five upon two, तो बच्चों minus minus plus and five upon two into five upon two, तो बच्चों ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। तो बच्चों लेकिन यहाँ पर इस डायरेक्शन में एक साइन आता है माइनस का मल्टीप्लिकेशन में, तो बच्चों यहाँ पर हमारा बनेगा minus twenty five upon four. उसके बाद बच्चों यहाँ पर है प्लस फाइव, तो बच्चों हमने यहाँ पर लिखा प्लस फाइव। अब जब बच्चों हम इस डायरेक्शन में मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों ये सिंपली मल्टीप्लाई होगा minus five into two minus ten. और जब बच्चों हम इस डायरेक्शन में मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों माइनस वन मल्टीप्लाई होगा। तो बच्चों यहाँ पर पहले से माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर सबसे पहले हम प्लस लगा लेते हैं साइन, और बच्चों यहाँ पर है इलेवन इंटू फाइव, तो बच्चों इलेवन इंटू फाइव हमारा होता है फिफ्टी फाइव। और बच्चों नीचे डिनोमिनेटर में है two into two means four. Okay, उसके बाद बच्चों नेक्स्ट है प्लस इलेवन अपॉइंट टू, इसको बच्चों हम एज इट इज यहाँ पर लिख लेंगे। अब बच्चों इसको हम सॉल्व करेंगे तो बच्चों यहाँ पर देखें minus five into minus five upon two, तो बच्चों minus minus plus, first of all five into five twenty five upon two. Okay, अब बच्चों देखें यहाँ पर है eleven upon two into two, तो बच्चों टू से हमारा टू कैंसिल हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, और बच्चों यहाँ पर रिमेनिंग बचेगा ओनली इलेवन। लेकिन बच्चों जब हम इस डायरेक्शन में मल्टीप्लाई करते हैं तो हम माइनस का साइन मल्टीप्लाई करते हैं, तो बच्चों यहाँ पर हमारे पास आएगा माइनस इलेवन। ओके, अब बच्चों इसको हम अगर सॉल्व करते हैं फर्दर तो बच्चों हमारे पास देखो क्या आएगा, ट्वेल्व बच्चों यहाँ पर एज इट इज़ रहेगा, और बच्चों यहाँ पर अगर हम एलसीएम लेते हैं तो बच्चों ये हमारा बन जाएगा फोर फोर ज़ा sixteen minus twenty five upon four. Okay, और बच्चों ये प्लस फाइव हमारा एज इट इज़ रहेगा, और बच्चों यहाँ पर देखें माइनस टेन और यहाँ पर है फिफ्टी फाइव अपॉन फोर। अगर बच्चों हम एलसीएम लेते हैं तो बच्चों minus ten into four minus forty and plus fifty five upon four बच्चों हमारा यहाँ पर बन जाएगा, एंड प्लस इलेवन अपॉन टू। ठीक है, तो बच्चों देखिए पहले हम यहाँ पर ब्रेसिस के अंदर वाला मटेरियल सॉल्व करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, इसको हम एज इट इज़ यहाँ पर लिख लेंगे, और जब बच्चों यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे तो बच्चों इलेवन इंटू टू हमारा क्या बनेगा माइनस ट्वेंटी टू अपॉन टू। तो बच्चों देखिए नीचे क्या है टू इंटू टू, तो बच्चों ये फोर हो जाएगा। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर भी हम डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, फोर लिख सकते हैं, और ये हम बाहर, या फिर हम ऐसे कर सकते हैं यहाँ पर टू लिख लेते हैं और यहाँ पर टू लिख लेते हैं। ओके, अब बच्चों अगर हम इसको फर्दर सॉल्व करें तो बच्चों देखें यहाँ पर क्या आएगा हमारा, तो बच्चों देखें ट्वेल्व, ओके सिक्सटीन माइनस ट्वेंटी फाइव, तो बच्चों ये हमारा बनता है माइनस नाइन।
Minus nine upon four. Okay, उसके बाद बच्चों प्लस फाइव है, प्लस फाइव, और बच्चों यहाँ पर है minus forty plus fifty five, तो बच्चों ये हमारा आएगा plus fifteen upon four. Okay, उसके बाद बच्चों हमारे पास है plus eleven upon two, and then students हमारे पास यहाँ पर ब्रेसिस के अंदर है twenty five minus twenty two means three, और बच्चों नीचे डिनोमिनेटर में हमारे पास आएगा टू। तो बच्चों इसको अब हम फर्दर सॉल्व करते हैं। तो बच्चों उससे पहले आप इतना नोट कर ले, फिर हम आगे बात करते हैं। सो स्टूडेंट आई होप कि आपने ये सारा नोट कर लिया होगा। और बच्चों अब इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हमारे पास है twelve into minus nine upon four. तो बच्चों अगर हम ट्वेल्व को माइनस नाइन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो बच्चों हमारे पास यहाँ पर आएगा minus one zero eight means one hundred eight upon four. Okay, और बच्चों यहाँ पर मिड में है प्लस, तो बच्चों यहाँ पर हम डालते हैं plus five into fifteen seventy five upon four. Okay, और बच्चों यहाँ पर है plus eleven into three thirty three, और नीचे डिनोमिनेटर में बच्चों हमारे पास है टू इंटू टू फोर। ठीक है, तो बच्चों हमने यहाँ पर फोर लगा लिया। अब बच्चों हम क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास पार्ट है इसकी अब हमें ज़रूरत नहीं है, तो इसको हम रब कर देते हैं। सो नाउ स्टूडेंट्स हमारे पास देखो ये क्या बनेगा। तो बच्चों देखें यहाँ पर है minus one zero eight plus seventy five plus thirty three, और बच्चों नीचे डिनोमिनेटर में तीनों एलिमेंट्स के हैं फोर फोर फोर। अगर बच्चों यहाँ पर हम इसका एलसीएम करते हैं तो बच्चों नीचे डिनोमिनेटर में फोर आएगा कॉमन, और बच्चों यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा one zero eight plus seventy five and plus thirty three. और बच्चों अगर हम फर्दर इसको सॉल्व करते हैं तो बच्चों देखें माइनस वन जीरो एट हमारा एज इट इज़ रहेगा, सेवेंटी फाइव और बच्चों थर्टी थ्री को हमने जब ऐड किया तो बच्चों हमारे पास आएगा plus one zero eight upon four. और जब बच्चों इसको हमने जब सॉल्व किया तो बच्चों देखें minus one zero eight plus one zero eight zero upon four. और बच्चों हमें पता है कि अगर न्यूमिनेटर में ज़ीरो हो और डिनोमिनेटर में चाहे वो जितनी भी बड़ी हमारी डिजिट हो तो बच्चों वो ज़ीरो की इक्वल ही होती है। तो बच्चों ये हमारा ज़ीरो आ गया। तो बच्चों जो हमारा डिटर्मिनेंट था देखिए वो ज़ीरो के इक्वल आ गया। और जब बच्चों हमारा डिटर्मिनेंट ज़ीरो के इक्वल आ गया, मतलब कि हमारा जो ये डिटर्मिनेंट ये क्या होता है, थीटा होता है, ये ज़ीरो के इक्वल आ गया। तो बच्चों यहाँ पर हमारा जो थीटा है वो ज़ीरो के इक्वल आ गया। तो बच्चों इससे हमें क्या चलता है पता, जैसे कि हमने theorem में प्रूफ किया था कि अगर थीटा हमारा ज़ीरो के इक्वल आ जाए तो जिस इक्वेशन का वो थीटा है मतलब डिटर्मिनेंट है, वो equations pair of straight lines को रिप्रेजेंट कर रही है। तो बच्चों पहली बात तो हमने प्रूफ कर ली। तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे hence the प्रूफ। ठीक है बच्चों, बस ये लिखने के बाद हमें लिख देना है हेंस दी प्रूफ। ओके, तो बच्चों आई होप कि आपको इतना समझ आया होगा। अब बच्चों नेक्स्ट स्टेप हमारा देखो क्या है कि यहाँ पर हमें बोला गया है कि find the angle between them. तो बच्चों अब हमने फाइंड करना है एंगल, क्योंकि जो बच्चों ये PAIR OF LINES है इनके बीच में कुछ एंगल होगा, वो हमने फाइंड करना है। तो बच्चों वो करने से पहले आप इसको नोट कर लें। सो नाउ स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ पर सेकंड डिग्री इक्वेशन है और बच्चों इससे हमने जो डिफरेंट इक्वेशंस होती है वो फाइंड नहीं करी, मतलब जिन इक्वेशन से ये इक्वेशन बनी है वो हमने यहाँ पर फाइंड नहीं करी थी। तो बच्चों अगर ऐसा ना हो तो हम फिर इनके बिटवीन जो एंगल है वो कैसे फाइंड करेंगे। तो बच्चों क्योंकि हमें पता है कि जब हम किसी टू लाइंस के बिटवीन एंगल फाइंड करते हैं तो बच्चों हमारे पास फॉर्मूला होता है tan theta modulus M one plus M two one minus M one into M two. तो बच्चों ये एम वन और एम टू क्या होता है, स्लोप्स होता है उन दोनों लाइंस की जो हमारे पास इस इक्वेशन से आती। लेकिन बच्चों हमने यहाँ पर वो इक्वेशंस ऑफ लाइन जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है वो बच्चों हमने फाइंड नहीं करी है। ठीक है, तो बच्चों अगर ऐसा केस हो तो हमें क्या करना होगा। तो बच्चों यहाँ पर हमें पता है कि जब हमारे पास homogeneous equation होती है जो कि इस फॉर्म में होती है a x square two h x y and plus b y square equal to zero, तो बच्चों उस केस में हम जो फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर, तो बच्चों वो कौन सा है, two under root h square minus a b upon a plus b. ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये फॉर्मूला एप्लीकेबल था जब हमारे पास homogeneous equation थी। लेकिन बच्चों अगर हमारे पास, अगर हमारे पास सेकंड डिग्री इक्वेशन हो तब भी बच्चों हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि बच्चों अगर हमारे पास ये फॉर्म वाली इक्वेशन हो b y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero, तो बच्चों उस केस में भी हम ये वाला फॉर्मूला एंगल फाइंड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो बच्चों हम यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे यहाँ पर। तो बच्चों इन सबको मैं रब कर देता हूँ, बस मैंने आपको समझाने के लिए बताया। ओके, तो बच्चों देखें, तो बच्चों सबसे पहले तो बच्चों अगर वो वाला फॉर्मूला हमने यूज़ करना, तो बच्चों वो वाला फॉर्मूला अगर हमने यूज़ करना है तो बच्चों सबसे पहले हम यहाँ पर फॉर्मूला लिख लेते हैं tan theta this is equal to two under root h square minus a b upon a plus b. तो बच्चों इस फॉर्मूले के लिए हमारे पास कोफिशिएंट होने ज़रूरी हैं। तो बच्चों यहाँ पर ए की वैल्यू क्या थी जो हमने पीछे फाइंड करी थी ट्वेल्व, और बच्चों एच की वैल्यू हमारे पास क्या थी माइनस फाइव, और बच्चों हमारे पास बी की वैल्यू क्या थी प्लस टू। ठीक है, तो बच्चों हमें सिर्फ ये तीन कोफिशिएंट की वैल्यू चाहिए। तो बच्चों अगर हम यहाँ पर पुट करते हैं देखिए तो हमारे पास देखो क्या आएगा, tan theta this is equal to two under root, तो बच्चों यहाँ पर है एच स्क्वायर मतलब कि माइनस फाइव का स्क्वायर, minus a b, तो बच्चों ए हमारा ट्वेल्व है, बी हमारा टू है, तो बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे ट्वेल्व इंटू टू, और बच्चों नीचे डिनोमिनेटर में है ए प्लस बी, बच्चों यहाँ पर हम लिखेंगे twelve plus two, this is equal to, तो बच्चों देखो ये क्या बनता है two under root minus five का स्क्वायर, तो बच्चों ये होगा twenty five and twelve into two twenty four upon twelve plus two fourteen. और बच्चों अगर इसको हम फर्दर सॉल्व करते हैं तो बच्चों twenty five minus twenty four under root one upon fourteen, और बच्चों अंडर रूट वन का जो रूट होता है वो वन होता है, तो बच्चों यहाँ पर हमारा वन हो जाएगा। बच्चों जब यहाँ पर वन हो गया तो ऊपर न्यूमिनेटर में हमारे पास रिमेनिंग बच जाएगा टू, और बच्चों यहाँ पर अगर हम कैंसिल करते हैं तो हमारे पास आता है वन अपॉन सेवन। और बच्चों अगर हम यहाँ से थीटे की वैल्यू फाइंड करें, थीटा फाइंड करें, तो बच्चों हमारे पास थीटा आएगा tan inverse one upon seven. तो बच्चों this is our required answer. तो बच्चों हमने यहाँ पर एंगल भी फाइंड कर लिया। Okay so student, I hope कि आपको question नंबर टू भी समझ आया होगा, और अगर आपको इस वीडियो से कुछ बेनिफिट हुआ हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much, bye, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।
Please subscribe my channel. Thank you.